आज हम dal vada बनाएँगे। ये जो dal vada है वो चना दाल से बनता है। ये वड़ा है वो चपटा बनता है और साथ ही में इसके नारियल की चटनी बनाएँगे। इस चटनी के साथ dal vada खाने में बहुत ही मज़ा आता है और ये जो चटनी है मूंग दाल पकौड़े के साथ, इडली के साथ या फिर डोसे के साथ या फिर बहुत सारी चीज़ों के साथ ये खा सकते हो। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है चटनी। तो एकदम परफेक्ट कुरकुरा वाला dal vada कैसे बनाते ये बताऊंगी।
हेलो फ्रेंड्स, Netra's Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं।
सबसे पहले नारियल की चटनी बनाएंगे। उसके लिए एक जार में 1/2 कप फ्रेश नारियल डाल देंगे, साथ ही में थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया डाल देंगे। अब इसमें 1 इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, 2 से 3 हरी मिर्च डाल देंगे और साथ ही में आधा नींबू का रस डाल देंगे। इसमें नींबू का रस और चीनी डालने से चटनी में खट्टा मीठा टेस्ट आएगा। एक छोटा चम्मच यहाँ पर चीनी डाल देंगे, टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से पीस लेंगे। यहाँ पर चटनी को थोड़ा सा दरदरा पीसना है। इस चटनी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, दाल वड़े के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। यहाँ पर आप देख सकते हो चटनी को मैंने पीस लिया है, तो ये हमारी नारियल की चटनी बनके तैयार है। अब हम dal vada बनाएंगे। यहाँ पर 1 कप चना दाल लेंगे। अब चना दाल को धो लेना है और अच्छे से धोकर 7 से 8 घंटे के लिए इसे अच्छे से भिगो के रखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दाल को अच्छे से भिगो लिया और पानी में से दाल को निकाल लिया। और ये आप देख सकते हो दाल हमारी अच्छे से सोख हो चुकी है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब इस दाल को एक मिक्सी जार में डाल देंगे और इसे पीस लेंगे। यहाँ पर लगभग 80% दाल को मिक्सी जार में डाल देंगे और बाकी की दाल साइड में रख देंगे, इसे यूज़ करेंगे बाद में। तो यहाँ पर जो साबुत चना दाल है इसे यूज़ करेंगे बाद में। अब साथ ही में हम इसमें 2 इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, 7 से 8 लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, 2 से 3 तीखी लाल मिर्च डाल देंगे इसमें। और ये सारी चीज़ों को अच्छे से पीसना है, इसे दरदरा पीसना है। दाल को पीसते समय इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, पानी इसमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना, ये इस बात का ध्यान रखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दाल को मैंने किस तरीके से पीसा है, तो इसे दरदरा ही पीसना है। अब इस दाल के मिक्सचर को एक बर्तन में डाल देंगे। अब हम इस मिक्सचर में कुछ मसाले डाल देंगे पीसकर। इस मसाले से dal vada बहुत ही अच्छा बनता है। अब एक जार में एक छोटा चम्मच ज़ीरा डाल देंगे, एक छोटा चम्मच साबुत धनिया डाल देंगे, एक छोटा चम्मच सौंफ डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच साबुत काली मिर्च डाल देंगे और इन सारे मसालों को अच्छे से दरदरा पीस लेंगे। इसमें काली मिर्च बहुत ही इम्पोर्टेंट है, थोड़ी सी ज़्यादा डालोगे तो भी चलेगा, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है वड़े में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मसालों को दरदरा पीस लिया। इन मसालों को आपको पीसी हुई दाल में डालना है।
इसमें मसाले डालने के बाद जो बची हुई चना दाल थी वो भी इसमें डाल देंगे। साथ ही में एक बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डाल देंगे। प्याज डालने के बाद टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। अब इसमें कुछ करी पत्ते डाल देंगे। करी पत्ता को बारीक काट के इसमें डालना है। करी पत्ता ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है वड़े में। इसका फ्लेवर थोड़ा सा ज़्यादा आना चाहिए वड़े के अंदर, ये ध्यान रखें। पत्ता इस मिक्सचर में डालोगे तो वड़े का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। ये बहुत ही हेल्दी भी होता है। अब बारीक कटा हुआ करी पत्ता इस वड़े के मिक्सचर में डाल देंगे। साथ ही में बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच चावल का आटा डाल देंगे। इससे वड़े और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। एक बड़ा चम्मच गरम तेल डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच हींग डाल देंगे इसमें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से मैश करना है सब चीज़ों को। जैसे आटा गूंथते हैं ना, वैसे उसी तरीके से इसे अच्छे से मैश करना है। प्याज जो है थोड़ा सा पानी छोड़ देगा अपना तो सारी चीज़ों को अच्छे से आपको मिलाना है। अगर आपको लग रहा है कि पानी छोड़ रहा है प्याज तो आप इसमें थोड़ा सा चावल का आटा भी डाल सकते हो। पर मुझे यहाँ पर बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इसलिए चावल का आटा नहीं डालूँगी। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करना है। अब यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई। अब इस मिक्सचर को चेक कर लेते हैं। अब ये मिक्सचर हाथों में ऐसे जुड़ रहा है, यानी कि हमारा दाल वड़े का मिक्सचर एकदम परफेक्ट बना है। इसे शेप करने के लिए आपको छोटा सा पोर्शन लेना है, उसको एक रफली राउंड कर लेना है। राउंड होने के बाद दूसरी हथेली पर इसे रखना है। हथेली पर रखने के बाद इस तरीके से दूसरे हाथों से आपको हल्का सा इसे चपटा करना है, हल्का सा इसे मारना है और ये चपटा हो जाएगा। इसी तरीके से दाल वड़े बनाने हैं। टिक्की जैसा शेप नहीं करना है, साइड के किनारे थोड़े से चपटे रहने चाहिए, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दाल का जो मिक्सचर है उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब भी आप ये मिक्सचर बनाओगे तो ये मिक्सचर ड्राई भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो वड़े अंदर से ड्राई बनते हैं। हल्का सा मॉइस्ट रखोगे ना तो ये वड़े फ्राई करते समय थोड़े से लाइट बनेंगे और अंदर से थोड़े से मॉइस्ट हो गए, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आपने देखा कि किस तरीके से शेप करना है, बहुत ही आसान है। और एक प्लेट में इस वड़े को रख देंगे। अब हम दाल वड़े को फ्राई करेंगे। तेल यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। अब वड़े को सावधानी से तेल में डाल देंगे। चार से पाँच वड़े आप एक टाइम पर डाल सकते हो। एक बार वड़े को आपने तेल में डाल दिया, तब हाई फ्लेम पर पहले लगभग 30 सेकंड तक चम्मच बिल्कुल भी नहीं डालना है, वड़े को सेट होने देना है। एक बार वो शेप पकड़ ले तो ही चम्मच से आपको इसे पलटना है। तो अभी वड़े सेट हो चुके हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो वड़े ने शेप पकड़ लिया, बिल्कुल भी बिखरे नहीं।
अब फ्लेम को मीडियम टू लो करना है और मीडियम टू लो पर आराम आराम से फ्राई करना है वड़े को, ताकि दाल जो है अंदर से अच्छे से पक जाए और बाहर से वड़े अच्छे से क्रिस्पी बन जाए। अगर वड़े को आप हाई फ्लेम पर फ्राई करोगे तो बाहर से कलर पकड़ेगा और अंदर से ये कच्चे रहेंगे। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि इसे आराम आराम से लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करें, तब भी आपके वड़े अच्छे बनेंगे। और इस बात का ध्यान रखें कि इसे शेप करते समय इसे टिक्की जैसा शेप नहीं करना है, सिर्फ हाथों से हल्का सा इसके ऊपर मारना है। उससे क्या होगा, वड़े बहुत ही ज़्यादा आपके क्रिस्पी बनेंगे। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखें तो ही आपके वड़े अच्छे एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पर वड़े को अच्छे से फ्राई कर लिया। बाहर से कलर एकदम परफेक्ट आया है, एकदम क्रिस्पी बने हैं। अब इन्हें एक झारे से अभी निकाल लेंगे। सेम बाकी के भी इसी तरीके से फ्राई करना है। तो यहाँ पर हमारे दाल वड़े बनके तैयार है। अब इसे प्लेट कर लेंगे। बारिश का मौसम और साथ में गर्मा गर्म कुरकुरे क्रिस्पी वाले दाल वड़े, टेस्टी वाले, थोड़े से तीखे वाले और करी पत्ता का इसमें जो फ्लेवर आता है वो बहुत ही अच्छा लगता है और काली मिर्च का जो फ्लेवर आता है वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। और साथ ही में नारियल की चटनी इसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। उसमें जो खट्टा मीठा तीखा फ्लेवर होता है वो बहुत ही अच्छा लगता है। ये वाली चटनी आपने कभी पहले बनाई नहीं है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। हर जगह की दाल वड़े की रेसिपी थोड़ी थोड़ी अलग होती है। कई लोग दाल पीसते समय प्याज को डालते हैं, कई लोग अदरक लहसुन हरी मिर्च को मिक्सचर में बारीक काट कर डालते हैं। तो कई लोग अलग अलग तरीके से बनाते हैं, पर मैंने इस तरीके से बनाया है। दाल वड़े को आप गरम गरम ही खाए तो ही आपको मज़ा आएगा खाने में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।